यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ हो गया फिलाल पुलिस ने पीडिता की मां की बयान के अधार पर मामला तरज कर आगे की चांच शुरू करती है कैमरी थाने के अंतरगत नानकार गाओं में यह तहरी प्राप्त हुई है थाने पर जिसमें मुकदमा लिखा गया है अगर आप भी विदेश में नौकरी करने की चाहा रखते हैं और एजिंट के जरिये विदेश जाने के खुआप समझो रहे है तो यह खबर आपके लिए है दरसल मलेशिया में नौकरी करने का सपना देख रहे चार युवग धोखा धरी का शिकार हुए है एक एजिंट ने विदेश भीजने के नाम पर चारो युवकों से एक लाख रुपे लिए और चारो को टूरिस्ट वीजा पकड़ा कर मलेशिया भीज दिया मलेशिया पहुचने पर चारो युवकों को धोखा धरी का एहसास हुआ करीब दस दिनों तक तमाम परिशानिया चेलने के बाद जब घर से पैसा मिला तब कहीं ड्रा कर चारो युवकों अपने वतन वापस लुट सके पीडित वीज़कों ने बताया कि आरोपी एजेंट ने चारो को मलेशिया में एक कमरे में क्याद करके रखा था और किसी तरह से कमरे का ताला तोड़कर वो चारो वहां से भागने में काम्याब हुए इसके साथ ही उन्होंने बताए कि एजेंट ने चारों के वापस आने का टिकेट भी कैंसल करा दिया था फिलहाल पुलिस ने वियुवकों का वयान दर्च कर एजेंट की तलाश शुरू कर दी है तो हमको लोगों काम पर लगवाएं पु को हमने फून किया जो हमारे एजेंट यहां से भेजे थे तो उसने हमको लोगों को गाली गुपता दिया कि हमारे पास अब कहां पर इसे हैं को हमती झालो